Diploma in x ray technician क्या है और X-ray Technician का क्या स्कोप है गवर्नमेंट जॉब के लिए। तो जो भी student diploma in x ray technician करना चाहते हैं या diploma in x ray कर रहे हैं, उन सभी स्टूडेंट के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है, इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखते रहें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के साथ साथ ऑल के बटन पर क्लिक कर लें, जिससे कि सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं diploma in x ray technician course के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर में इस डिप्लोमा करने के लिए आपकी eligibility क्या होनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, आपको साइंस स्ट्रीम में टेन प्लस टू होना चाहिए, यानी आप फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ या फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, यानी साइंस स्ट्रीम होना चाहिए आपकी, और उसमें आपको इंटर पास होना चाहिए, तो आप आसानी से इस diploma in x ray technician course को कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि इसमें कितना रुपये आप खर्चा आता है, यानी कितने रुपए में ये diploma in x ray technician course हो जाता है X-ray Technician का। तो फ्रेंड्स, अगर गवर्नमेंट, ये डिपेंड करता है कि आपका कॉलेज गवर्नमेंट है या प्राइवेट है। तो आपका कॉलेज अगर गवर्नमेंट है तो हर एक स्टेट में गवर्नमेंट कॉलेज भी होते हैं, प्राइवेट कॉलेज भी होते हैं। आप जो, जो आप जितने भी आप अलग-अलग स्टेट से अगर बिलोंग करते हैं, कौन सी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, तो वहाँ पर आप पता कर सकते हैं कि गवर्नमेंट कॉलेज में कितना पेमेंट लगता है और प्राइवेट कॉलेज में कितना पेमेंट लगता है। तो इसका अलग-अलग रहता है, हर एक स्टेट का अलग-अलग रहता है। अगर यूपी की बात करें तो यूपी में, अ, जो एक संस्था है Uttar Pradesh state medical faculty, उसके अंतर्गत अगर फीस की बात करें तो फीस चौबीस हज़ार रुपये पर ईयर की फ़ीस लगती है। वहीं प्राइवेट की अगर बात करें तो प्राइवेट में भी चौबीस हज़ार लगती है, लेकिन प्राइवेट वाले कुछ ज़्यादा लेते हैं, लगभग पैंतीस चालीस हज़ार रुपये पर ईयर की दर से आसानी से X-ray Technician की प्राइवेट में फ़ीस लगती है। अब बात करते हैं कि आ, अगर diploma in x ray technician यानी X-ray Course को कर लिया जाए तो क्या इससे गवर्नमेंट जॉब लगती है? तो बिल्कुल लगती है, क्योंकि अगर Uttar Pradesh state medical faculty के अंतर्गत जितने प्राइवेट गवर्नमेंट कॉलेज है उनकी एक संख्या को अगर देख लिया जाए, फॉर एग्जांपल अगर आप अन्य स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप आसानी से अपना स्टेट में देख सकते हैं कि कितना है। तो यहाँ पर अगर बात करें X-ray Technician की तो लगभग 700 सीटें गवर्नमेंट की हैं और तीन सौ नवासी सीटें वर्तमान में, जो अगर बात कर रहे हैं जब ये वीडियो बन रहा है तो 700 सीटें X-ray Technician की हैं और तीन सौ नवासी टेक्नीशियन, तीन सौ नवासी सीटें प्राइवेट सेक्टर में हैं, जो कि diploma in lab technician के बाद सर्वाधिक हैं Uttar Pradesh state medical faculty के अंतर्गत अगर हम बात करें।
और यहाँ पर बात करें कि गवर्नमेंट जॉब का अपॉर्चुनिटी देखें तो कोई भी नॉर्मल सा अगर अस्पताल है, कोई भी गवर्नमेंट का कोई अस्पताल है या प्राइवेट का अस्पताल है, गवर्नमेंट की जॉब करते हैं गवर्नमेंट के अस्पताल लेते हैं, तो वहाँ पर एक Lab technician की वैकेंसी होती है, एक लैब अटेंडेंट की होती है और एक x-ray technician की ज़रूर होती है। कोई भी छोटा से छोटा अगर अस्पताल आप देख लें, हालाँकि अगर आप आसपास अपने देखेंगे तो उसमें वैकेंसी तो ज़रूर होगी, लेकिन हो सकता है उसमें वो बंदा उपलब्ध हो या ना हो, लेकिन वैकेंसी ज़रूर होगी और उसमें कहीं ना कहीं फुलफिल भी होगी या फिर रिक्त होगी। पद ज़रूर होता है कि एक x-ray technician ज़रूर होगा और एक लंबी चौड़ी सी एक मशीन रखी होगी x-ray करने के लिए। तो यहाँ पर गवर्नमेंट जॉब का अपॉर्चुनिटी बहुत रहता है, x-ray technician की बात करें या Lab technician की बात करें, क्योंकि इनके पद सबसे ज़्यादा होते हैं। और कोई भी कॉल, कोई भी अगर अस्पताल खुलता है, कोई भी एक छोटा सा गवर्नमेंट अस्पताल अगर खोलती है तो उसमें एक डॉक्टर को बैठाती है, एक x-ray technician को, एक Lab technician को, ये ज़रूर होता है, क्योंकि यही जो डिप्लोमा कोर्सेज होते हैं वो पूरी मेडिसिन के बैकबोन कहे जाते हैं। तो यहाँ पर आसानी से आप गवर्नमेंट जॉब पा सकते हैं। अब बात करते हैं कि हमें पता कैसे चलेगा कि गवर्नमेंट जॉब निकलती है कि नहीं निकलती, तो हमारे वीडियो लगातार आते रहते हैं और आप विभिन्न सोशल मीडिया का सहारा ले सकते हैं, विभिन्न वेबसाइट का सहारा ले सकते हैं, आसानी से देख सकते हैं कि आसानी से यहाँ पर जॉब निकलती ही रहती है, चाहे वो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग द्वारा हो या एनएचएम द्वारा हो, अगर यूपी की बात करें, या फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल से जो सीएमओ भर्ती करता है, आसानी से वहाँ पर ये गवर्नमेंट जॉब निकलती रहती है, चाहे वो संविदा पे हो या परमानेंट गवर्नमेंट हो। अब बात कर लेते हैं कि कौन से स्टूडेंट्स को या कौन से लोगों को x-ray technician करना चाहिए। तो अगर आसानी से आप गवर्नमेंट जॉब पाना चाहते हैं, क्योंकि इसमें थोड़ा खर्चा ज़्यादा आ, आ जाता है, क्योंकि अगर आप प्राइवेट अपना x-ray technician का या x-ray करने की सोच रहे हैं कि प्राइवेट में हम अपना शॉप वगैरह खोलेंगे और उसके अंतर्गत हम हम लोगों का x-ray किया करेंगे, तो यहाँ पर थोड़ा खर्चा ज़्यादा आ जाएगा, क्योंकि ये मशीन की कीमत लगभग सात लाख से रुपए से लेकर दस लाख रुपए तक होती है, इससे ऊपर भी होती है इस मशीन की कीमत, जो आसानी से स्टूडेंट नहीं खरीद पाता, क्योंकि आपका x-ray technician का कोर्स तो अगर आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता है तो लगभग एक लाख रुपए में आसानी से हो जाता है, अगर प्राइवेट मिल जाता है तो डेढ़ लाख रुपए में आसानी से इसके विदिन में ही, अंदर में ही हो जाता है। लेकिन अब जब स्टूडेंट करने के बाद अगर गवर्नमेंट जॉब लग जाती है तो अच्छा, अगर गवर्नमेंट जॉब वो नहीं करता है किसी कारणवश और प्राइवेट की सोचता है कि हम प्राइवेट में रह के ही ये अपना फ्यूचर सिक्योर करेंगे, तो प्राइवेट में अगर आप ये मशीन लेने जाएंगे तो आपको आसानी से सात लाख रुपए से लेकर दस लाख और उसके ऊपर भी डिपेंड करता है कि आप कौन सी कंपनी और कौन सी मशीन लेने जा रहे हैं। तो आसानी से यहाँ पर आपको थोड़ा यहाँ पर सर्वाइव करने की ज़रूरत है। इसमें प्राइवेट क्षेत्र में ज़्यादा ही आपको अमाउंट इन्वेस्ट करना पड़ता है। अगर कंपैरिजन करें diploma in lab technician की, तो यहाँ पर वही स्टूडेंट प्राइवेट का ख्याल रखें जिनके पास भारी भरकम ये अमाउंट हो। अदरवाइज ऐसे स्टूडेंट जो गवर्नमेंट जॉब चाहते हैं या प्राइवेट में टेन प्लस टू के बाद जल्दी ही जॉब चाहते हैं, वो आसानी से इस diploma in x ray technician के कोर्स को कर सकते हैं। अगर आपको लिस्ट चाहिए है कि आखिर में अगर फॉर एग्जांपल यूपी की बात करें, अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो अदर स्टेट मेडिकल फैकल्टी को देख सकते हैं आप अपने। अगर आप छत्तीसगढ़ से बिलोंग करते हैं तो छत्तीसगढ़ की स्टेट मेडिकल फैकल्टी को देख सकते हैं। अगर आप अन्य स्टेट से बिलोंग करते हैं तो वहाँ पर देख लीजिएगा। अगर for example Uttar Pradesh state medical UP की बात करें तो कितने भी पद हैं, कैसे कैसे ये सब होता है, तो ये यहाँ पर आपको पीडीएफ लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप आसानी से आपको देख सकते हैं। यहाँ पर उत्तर प्रदेश के अंतर्गत Uttar Pradesh state medical faculty इसका मेन संस्थान है और वहाँ पर टेन प्लस टू के मेरिट के आधार पर यहाँ पर सिलेक्शन किया जाता है, कोई भी एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट नहीं कराया जाता है। तो आप आसानी से इस X-ray Technician कोर्स को कर सकते हैं। हालांकि इसमें गवर्नमेंट जॉब बहुत ज़्यादा निकलते हैं, लेकिन diploma in lab technician के बाद सबसे ज़्यादा निकलते हैं। सबसे ज़्यादा अगर बात निकलते हैं तो इनमें X-ray Technician और Lab technician इनमें कंपैरिजन रहता है कि किस में ज़्यादा निकलते हैं। लेकिन आसानी से अगर आप टेन प्लस टू के बाद ये डिप्लोमा करते हैं तो आपका गवर्नमेंट जॉब लगभग सिक्योर हो जाता है। लेकिन उसमें भी आपको उस जॉब की जो योग्यताएं हैं, आपका टेस्ट वगैरह, उनको आपको पास करना होता है, तभी आप आसानी से गवर्नमेंट जॉब पा सकते हैं। लेकिन बिल्कुल कंफर्म है, ये कोई ज़्यादा कठिन टेस्ट नहीं होता है। X-ray Technician करने के बाद जो भी जॉब के लिए जो टेस्ट लिया जाता है विभिन्न संस्थाओं द्वारा, कोई भी कठिन टेस्ट नहीं होता, आप आसानी से नॉर्मल पढ़ के इस टेस्ट को पार कर पास कर सकते हैं। अगर पे स्केल की बात करें कि कितना रुपए मिलता है इस गवर्नमेंट जॉब में, तो आपको लगभग पैंतालीस हज़ार प्लस ही सैलरी इसमें मिलती है एक X-ray Technician को, चाहे वो नॉर्मल कोई प्राथमिक चिकित्सालय में या कोई मेडिकल कॉलेज में आप X-ray Technician हो, आसानी से आपको पैंतालीस हज़ार प्लस सैलरी मिलती है। तो फ्रेंड्स एक अच्छी अपॉर्चुनिटी रहती है जो भी स्टूडेंट टेन प्लस टू करते हैं और उसके बाद बहुत जल्द नौकरी पाना चाहते हैं, तो उनके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आसानी से इस कोर्स को करिएगा। डिटेल अगर आप यूपी से बिलोंग करते हैं तो पूरी डिटेल इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड करा दी गई है। इससे पहले हमारा एक वीडियो आ चुका है, अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड किया गया है, और जहां पर आप कमेंट करते हैं कमेंट बॉक्स में सबसे ऊपर आपको आसानी से लिंक दिया गया है। जो भी आपके कमेंट्स तो इससे रिलेटेड X-ray Technician से रिलेटेड अगर, अगर आपके मन में कोई भी प्रॉब्लम है या फिर आपके कोई भी क्वेश्चन हैं तो आप कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। स्क्रीन पर आपको चैनल का लोगो दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करिएगा और चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि लेटेस्ट अपडेट आपके पास सबसे पहले और फ्री में पहुंचते रहें। Thanks for watching and subscribe my channel.